हम बात कर रहे हैं IRB Infra की आज की दिन की बात करें तो इस टॉक जो है फिलाल हमको 1% के उपर के आफसाइट के साथ फिलाल ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है हम देख सकते हैं इस वक्त इस टॉक जो है हमको 66.55 पैसे पर ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है गिरावट के बात 56 के लेवल से स्टॉक ने बांस बैक किया है और बांस बैक के साथ हम देख सकते हैं 68 के लेवल पर स्टॉक रिजेक्शन फेस कर रहा है और जब rejection लेकि गिरावट आ रही है तो 65 की लेवल पर stock support लेता हुआ नज़र आ रहा है 65 के आसपास हमको बड़ा selling आप यहां से देखने के लिए नहीं मिल रहा है stock एक range में अपना काम करते हुए नज़र आ रहा है 65 से 68 के between consolidate होता हुआ नज़र आ रहा है जो यहां इंटर हुए उस ही range में भी बने हुए जिसकी वज़ा से हमको बड़ा selling देखने के लिए नहीं मिल रहा है बड़े pillars यहां से exit करने के लिए तैयार नहीं है तो फिर वैसी चेश पेजन में breakout के chance जियादा बनते है क्यूंकि stock अपने up train में उपर की और अपने high के आसपास recent high के आसपास sustain होता हुआ नज़र आ रहा है stock जो इस level को breakout देता हुआ हमको नज़र आ सकता है लेकिन हमने इससे पहले भी वीडियो में discuss किया है क्या हमको नज़र रखना है 70K level पर तगडा resistance zone हो इसका क्यूंकि हम देख सकते हैं जब गिरावट आ रहे थी इस दफ़ा rejection लिया था 70K level से stock ने बड़ी गिरावट डिकाए थी अगेन जब bonds back हुआ इस level को breakout नहीं कर पाया वहाँ से अगेन बड़ा selling देखने के लिए मिला था तो यह तगडा resistance रहेगा 70K level लेकिन अगर इसको breakout कर गया तो फिर IRB इंफरा में हमको बड़ी तेजी बड़ी buying भी किसी भी वक्त फिर देखने के लिए मिल सकती है तो अब हम को target की बात करें अब हम तो immediate target रहेगा 68 का इसको breakout कर गया तो next target 70 का लेवल 70 का लेवल इसका तगडा resistance और इसको breakout कर जाता है तो फिर वैसे condition में यह जो इसका है 70 का लेवल ए next resistance का का काम करेगा यह फिर इसको breakout देना important रहेगा अगर 70 का लेवल breakout करके stock sustain हो जाता है उपर की और तो वैसे condition में high भी breakout होता हुआ नजार आ सकता है फिर 74 से लेके 80 तक के भी target IRB इंफरा में आमको short term में ही देखने के लिए मिल सकते है अगर आप ultimate account open करना जाते हो तो description में दीवही लिंक से कर सकते हो वीडियो जो है education purpose के लिए कोई buy sale या hold की सला नहीं है